हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर राजीव और आज हम बात करेंगे cardiac cycle के बारे में इन डिटेल। इसमें डिफरेंट phases कौन-कौन से होते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। होपफुली आपको पिछला लेक्चर याद होगा। देखिए, मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि ये डायग्राम आपको याद है, ये पार्ट जो है बाहर का ये वेंट्रिकल को बता रहा है और अंदर वाला पार्ट जो है वो एट्रिया को बता रहा है। और ये जो मैंने कलर किए हैं वो वर्किंग पीरियड है और जो कलर नहीं किया है वो रिलैक्सिंग पीरियड है। ठीक है, तो अंदर वाले पार्ट के बारे में बात करें तो ये हुआ एट्रिया का डायस्टली, ठीक है, और बाहर वाले की बात करें तो वो हुई वेंट्रिकल की डायस्टली। ठीक है, तो एट्रियल डायस्टली से हम स्टार्ट करेंगे क्योंकि एट्रियल डायस्टली में जो हार्ट है वो ब्लड रिसीव करता है। अब देखिए, जब हार्ट जो है वो ब्लड रिसीव करता है तो यहाँ पे आपको पता है कि हार्ट के फोर चैम्बर मैंने बताए हैं। ठीक है, तो ये देखिए, ये लेफ्ट एट्रियम है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये राइट एट्रियम है, ये राइट वेंट्रिकल है। तो देखिए ब्लड कहाँ से आ रहा है, पल्मोनरी वेन कहाँ से लाएगी ब्लड? पल्मोनरी वेन लाती है लंग्स से ब्लड और वो जाता है लेफ्ट एट्रियम में। ठीक है, क्योंकि लंग्स से ऑक्सीजनेट होके ब्लड आ रहा है तो लेफ्ट एट्रियम में आता है, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में जाता है और वहाँ से सिस्टेमिक सर्कुलेशन में चला जाता है, बाय अयोटा चला गया। ठीक है, तो देखिए जब डायस्टली है, एट्रियल डायस्टली, उस टाइम में वेंट्रिकल डायस्टली भी है और हार्ट जो है वो बेसिकली क्या कर रहा है, ब्लड को रिसीव कर रहा है लेफ्ट एट्रियम में और राइट एट्रियम में भी। राइट एट्रियम में ब्लड कहाँ से आएगा? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है बॉडी से सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा के द्वारा। ठीक है, तो ये जो है वो यहाँ पे आता है, फिर ये राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में जाएगा और फिर थ्रू पल्मोनरी आर्टरी ये कहाँ चला जाएगा, लंग्स में चला जाता है ऑक्सीजनेशन के लिए। तो स्टार्ट करते हैं हम एट्रियल डायस्टली से। ठीक है, एट्रियल डायस्टली का पीरियड कितना था, 0.7 सेकेंड था और एट्रियल सिस्टली का पीरियड था 0.1 सेकेंड। ये आपको याद होगा, ये मैंने पिछले लेक्चर में बताया था। तो एट्रियल डायस्टली में देखिए क्या-क्या इवेंट्स हो रहे हैं। तो एट्रियल डायस्टली में देखिए, एट्रियल डायस्टली में सबसे पहले देखिए लेफ्ट एट्रियम में पल्मोनरी वेन से ब्लड आ रहा है और फ्री फ्लो होके वो कहाँ चला जाता है, वेंट्रिकल में। ठीक है, उसको रोकने वाला कोई नहीं है क्योंकि ये जो ए बी वॉल्व है वो ओपन है। देखिए मैंने ये एरो से बताया है, it means that blood जो है वो फ्रीली वेंट्रिकल में आ रहा है, वैसे ही राइट साइड में भी वैसे ही हो रहा है, जैसा लेफ्ट में है वैसा ही राइट में भी हो रहा है।
तो 70 टू 80 परसेंट जो वेंट्रिकल हैं वो कैसे होते हैं, वो पैसिवली भर जाते हैं। फिर एट्रियल सिस्टी सिस्टली होती है और 30 परसेंट ब्लड जो बचा था वो भी हमारे यहाँ वेंट्रिकल में आ जाता है। फिर वेंट्रिकल से कहाँ जाएगा, ये आपको पता है कि बिग वेसल्स में जाता है। और इसको गार्ड कौन कर रहा है, A V valve that is present in between atria and ventricle और एट्रियम एंड वेंट्रिकल। तो देखिए यहाँ पे देखिए कि एट्री ए बी वॉल्व जो है यहाँ पे क्या है, बाइकस्पिड वाल्व, और यहाँ पे है ट्राइकस्पिड वाल्व। तो ये जो है वो ओपन है और ब्लड जो है वो फ्री फ्लो से यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, वेंट्रिकल सिस्टली। टोटल कितना होती है इसकी ड्यूरेशन, 0.3 सेकंड होती है, ठीक है। तो इसके तीन फेजेस होते हैं। तो सबसे पहला फेज़ है Isovolumetric contraction phase, इसकी ड्यूरेशन है 0.05 सेकंड। ये क्या बता रहा है, period between closure of A V valve and opening of semilunar valve. देखिए हमें पता है कि बिग वेसल्स को कौन गार्ड कर रहा है, सेमील्यूनर वॉल्व। तो बिग वेसल्स कौन से हैं, एक अयोटा है, ठीक है, और यहाँ पे पल्मोनरी आर्टरी है, राइट साइड में, लेफ्ट में अयोटा है। और इसको ब्लड जो है वो पीछे की तरफ ना आए उसको गार्ड करने के लिए हमारे पास कौन सा है, सेमील्यूनर वॉल्व। सेमील्यूनर वॉल्व इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये हाफ मून शेप्ड होता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या पढ़ा, Isovolumetric contraction phase. तो ये है period between closure of A V valve and opening of semilunar valve, ठीक है। अब क्या हुआ, हमने पहले क्या देखा, एट्रियल डायस्टली में और एट्रियल सिस्टली के बाद ब्लड जो है वो सारा का सारा वेंट्रिकल में आ गया। अब वेंट्रिकल जो है वो उसको रिटेन करके थोड़ी रखेंगे, वो उसको आगे रख आगे भेजेंगे, ठीक है। तो वो कैसे भेजते हैं, सबसे पहले उसकी कॉन्ट्रैक्शन शुरू होती है। जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन शुरू होती है तो इसका प्रेशर जो है वो ब्लड का वो बढ़ जाता है और उस प्रेशर से क्या होता है, एवी वॉल्व जो है वो क्लोज हो जाते हैं ऑन बोथ साइड्स, ठीक है। यहाँ पे बाइकस्पिड वॉल्व क्लोज हो गया और यहाँ पे ट्राइकस्पिड वॉल्व जो है वो क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ये मैंने बताया था ये ओपन है, अब हम इसको क्लोज कर देंगे, ठीक है। अब ये वॉल्व जो है वो क्लोज हो गया, ठीक है, ए बी वॉल्व अब क्लोज हो गया। और पल्मो ये जो है सेमी ल्यूनर वॉल्व, ठीक है, यहाँ पे कौन सा है, अयोटिक वॉल्व, और यहाँ पे कौन सा है, पल्मोनरी वॉल्व। ये अभी क्लोज हैं, ठीक है। ये कब खुलते हैं, जब वेंट्रिकल का प्रेशर जो है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या हुआ है, जस्ट वेंट्रिकल का प्रेशर बढ़ने स्टार्ट हुआ और उससे क्या हो गया, ए वी वॉल्व जो है वो क्लोज हो गया। अब ये वॉल्व क्लोज है और ये वॉल्व तो पहले से ही क्लोज था, तो अब जो कॉन्ट्रैक्शन होगी उसको हम बोलेंगे Isovolumetric. इसका मतलब है <clears throat> कि जो ब्लड का वॉल्यूम है वो वही का वही रहेगा, उसमें ना तो कोई ज़्यादा ब्लड आएगा और ना ही ब्लड यहाँ से इस चैम्बर को छोड़ के बाहर जाएगा, इसलिए उसको हम बोलेंगे Isovolumetric. और हो क्या रही है, कॉन्ट्रैक्शन। और ये फेज़ कब तक चलेगा, जब तक कि इन दोनों वॉल्व में से कोई वॉल्व खुल नहीं जाता। तो ये तो खुलेगा नहीं, ठीक है, ये नहीं खुलता है क्योंकि जैसे ही यहाँ का प्रेशर बढ़ता है, मैकेनिज्म इस तरह से बना हुआ है कि जब यहाँ पे प्रेशर बढ़ेगा और इसकी मैकेनिक्स इस तरह से है कि ये जो है वो वॉल्व बंद हो जाता है, जबकि ये वॉल्व जो है वो खुल जाते हैं, ठीक है, ये वॉल्व खुल जाते हैं, ठीक, सेमिल्यूनर वॉल्व। तो सेमिल्यूनर वॉल्व कैसा होता है, देखिए सेमिल्यूनर वॉल्व जो है वो ऐसा होता है, ठीक है, इसमें तीन कस्प हैं और तीन पाउच आप बोल सकते हैं। उन पाउचेज में जब तक ब्लड भरा रहता है तो ये जो है वो बंद रहता है, ठीक है। देखिए ये पीछे पाउचेज जैसे हैं, इनमें जब ब्लड भर जाएगा तब ये बंद रहेगा। इट मीन्स दैट कि जब हमारे पास बिग वेसल्स में प्रेशर ज़्यादा रहेगा, इट मीन्स पल्मोनरी आर्टरी और अयोटा में जब तक प्रेशर ज़्यादा रहेगा तो ये वॉल्व बंद रहेगा, ठीक है। वैसे ही मैंने यहाँ पे बताया है, देखिए ये वो पाउचेज हैं, इनमें ब्लड है तो ये बंद है, ठीक है, सेमिल्यूनर वॉल्व बंद है। लेकिन जैसे ही वेंट्रिकुलर प्रेशर जो है वो क्या कर जाएगा, वो ओवरकम कर जाएगा, किसके प्रेशर से, इन दोनों के प्रेशर में, ठीक है। यहाँ पे राइट साइड में पल्मोनरी आर्टरी के प्रेशर से ज़्यादा बढ़ जाएगा और यहाँ पे क्या होगा, एओर्टिक प्रेशर से वो ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो क्या होगा, ये वॉल्व जो है वो खुल जाएंगे, ठीक है, क्योंकि प्रेशर यहाँ पे कम हो रहा है, ठीक है। जब प्रेशर कम हो जाएगा, ये वाला प्रेशर ये कम हो जाएगा और ये बढ़ जाएगा, तो वेंट्रिकुलर प्रेशर जब बढ़ जाएगा तो ये इस तरह से खुल जाएंगे, ठीक है। देखिए ऐसे नीचे से ऊपर की तरफ ये ऐसे खुल जाते हैं, ठीक है, और जैसे ही प्रेशर बढ़ता है तो ये बंद हो जाते हैं। होपफुली आपको ये समझ आ रहा होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट नेक्स्ट फेज क्या है, देखिए Maximum ejection phase. अब देखिए वॉल्व खुल गया है, ये वॉल्व तो बंद है, ठीक है, और कॉन्ट्रैक्शन हो रही है वेंट्रिकल्स की जो कि फोर्सिबली होती है, ठीक है। तो Maximum Ejection Phase आता है नेक्स्ट। इसमें मैक्सिमम ब्लड जो है वो इजेक्ट होकर बिग वेसल्स में चला जाता है। इसकी ड्यूरेशन है पॉइंट वन वन सेकेंड, ठीक है। अब देखिए प्रेशर जो है वो मेंटेन तो नहीं रहता है, ठीक है, एक ही प्रेशर से नहीं जाता है। जब ब्लड कम हो जाएगा, ज़्यादा ब्लड निकल गया तो Maximum Ejection हो गई, जब थोड़ा ब्लड रह गया तो उसको भी जाना है, तो उसको हम बोलेंगे रिड्यूस्ड इजेक्शन फेज़, मतलब तब इजेक्शन थोड़ी कम हो जाती है क्योंकि प्रेशर भी वेंट्रिकल में कम हो जाता है। और ये हो जाता है, कितना है इसकी ड्यूरेशन, पॉइंट वन फोर सेकेंड। अगर आप इसमें इन तीनों को प्लस करेंगे, ठीक है, तीनों फेजेस को, तो ये क्या हुआ, फोर्टीन और इलेवन हो गया, कितना हुआ, पॉइंट टू फाइव सेकेंड और पॉइंट फाइव सेकेंड, ठीक है। तो ये हो गया ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड टोटल, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया वेंट्रिकल सिस्टली। सिस्टली मैंने आपको बताया था कि वर्किंग फेज था, ठीक है, तो वर्किंग फेज को हम बोलेंगे सिस्टली। जैसा लेफ्ट साइड में हुआ वैसे ही राइट साइड में हुआ, ठीक है। सेम इवेंट्स जो हैं वो एक साथ दोनों साइड्स में होते हैं। अब हमारे पास नेक्स्ट फेज आता है वेंट्रिकल डायस्टली। ये टोटल होता है zero point zero point five second का, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड की सिस्टली है और डायस्टली जो है वो रिमेनिंग पीरियड जो है cardiac cycle का वो ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड का है है, ठीक है। तो ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड की हमारे पास आ गई वेंट्रिकल डायस्टली, ओके। तो इसमें सबसे पहला फेज जो आता है वो है प्रोटोडायस्टली, ठीक है। और प्रोटोडायस्टली कितनी होती है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर सेकेंड की ड्यूरेशन होती है। ये होती कैसे है, देखिए अब तो हमारे पास क्या हो गया, सिस्टली ख़त्म हो गई, इट मीन्स कि ये वर्क नहीं करेगा, मसल कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगी। अब क्या करेगी, मसल जो हैं वो रिलैक्स होना शुरू होती हैं, ठीक है। तो इसमें यही बताया कि beginning of relaxation and closure of semilunar valve, ठीक है। तो जब क्लोजर हो जाएगा, अब देखिए यहाँ का प्रेशर जो है वो कम हो जाएगा और यहाँ का बढ़ जाएगा, ठीक है, जैसा मैंने पहले बताया था। अब ये प्रेशर जो है वो रहा नहीं उतना ज़्यादा, तो ये जो है वो पाउचेस जैसे मैंने आपको बताया था कि ये बंद हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ का प्रेशर ज़्यादा हो गया, ठीक, अब ये बंद हो जाएगा। पहले ये ऐसे था, ठीक है, ये ऐसे वॉल्व खुल गया था, ठीक है, लेकिन जैसे प्रेशर इस साइड का ज़्यादा हो जाएगा तो ये सेमिल्यूनर वॉल्व जो हैं वो बंद हो जाएंगे, ठीक है। तो जब ये बंद हो जाते हैं, beginning of relaxation and closure of semilunar valve, उस फेज़ को हमने बोला हुआ है प्रोटोडायस्टोल और प्रोटोडायस्टली, ओके। तो ये आपको समझ आ गया होगा। अब यहाँ पे क्या हो गया, क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वॉल्व। देखिए एक बात मैंने आपको बताई नहीं कि जब भी क्लोजर होता है वॉल्व का, अगर ए बी वॉल्व का क्लोजर होता है तो आवाज़ आती है, उसको हम बोलते हैं लब, और जब क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वॉल्व होता है तो डब, ठीक है। तो लब डब की आवाज़ जो है वो हार्ट के वर्किंग के दौरान आती है, लेकिन आएगी कब, ओनली क्लोजर, क्लोजर के टाइम पे ही आती है। जब ए बी वॉल्व बंद होता है तो लब की आवाज़ आती है, जब सेमिल्यूनर वॉल्व बंद होता है तो डब की आवाज़ आती है, ठीक है। अब सेकंड फेज है Isovolumetric relaxation phase. वहाँ पे क्या था, Isovolumetric contraction phase था ना वहाँ पे, हाँ वहाँ पे ये था कॉन्ट्रैक्शन और ये है Isovolumetric relaxation phase. अब इसमें क्या होगा, नेक्स्ट क्या होगा, देखिए अब रिलैक्सेशन स्टार्ट हुई है तो वेंट्रिकुलर प्रेशर जो है वो फॉल कर जाएगा। वो कितना फॉल कर जाएगा, वो इतना फॉल कर जाता है बिलो एट्रियल प्रेशर। अब एट्रिया के प्रेशर से भी ज़्यादा वो है वो फॉल कर जाता है। उसकी वजह से क्या होगा, देखिए जब यहाँ पे प्रेशर बढ़ा था तो ये वॉल्व जो था कौन सा, एवी वॉल्व वो बंद हो गया था। लेकिन अब क्या होगा, क्योंकि प्रेशर है नहीं तो क्या होगा, ये वॉल्व ओपन हो जाएंगे और क्या होगा, यहाँ से ब्लड जो है वो आना शुरू हो जाएगा। तो ये जो है वो एरो जो बता रहा है वो ब्लड बता रहा है कि ऊपर से नीचे आ रहा है, ठीक है। तो ये चेंजेस हो गई, ventricular pressure falls below atrial pressure और एवी वॉल्व जो है वो ओपन हो जाएगा। इसकी ड्यूरेशन कितनी है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट सेकेंड। अब नेक्स्ट सीक्वेंस क्या होगा, First Rapid Filling, ठीक है। First Rapid Filling क्या होगा कि अब देखिए यहाँ पे प्रेशर जो है वो कम है, ठीक है, तो ऊपर का प्रेशर ज़्यादा है तो ब्लड जो है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जो है वो रश करेगा, ठीक है। तो blood rushes with pressure gradient, pressure gradient means from higher pressure to low pressure की तरफ जो है वो ब्लड जो है वो मूव करता है, ठीक है। सेकंड आता है हमारा Diastasis. Diastasis का मतलब क्या हुआ कि प्रेशर ग्रेडियंट जो है वो उतना ही नहीं रहेगा, ठीक है। प्रेशर ग्रेडियंट जैसे ही ब्लड भरता जाएगा प्रेशर ग्रेडियंट भी कम होता जाएगा और फीलिंग जो है वो क्या होगी, लेस फीलिंग होगी फिर उसकी, क्योंकि Rapid Filling में ज़्यादा भरेगा ब्लड वेंट्रिकल में और Diastasis में थोड़ा कम भरेगा, ठीक है, मतलब उतना नहीं भरेगा, थोड़ा स्लो हो जाएगा और इसकी ड्यूरेशन रहेगी ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स सेकेंड, ठीक है। और फिर क्या होगा, अब देखिए फिर से री अटेनमेंट ऑफ प्रेशर ग्रेडियंट। अब देखिए जैसे ही ब्लड और भर जाएगा, ये वाले जो हैं एट्रिया वो क्या है, वो खाली हो जाएंगे, इनमें और ब्लड आएगा और फिर क्या होगा, फिर इनमें प्रेशर बढ़ जाएगा और प्रेशर ग्रेडियंट भी इनमें बढ़ जाएगा और फिर क्या होगा, मोर फीलिंग होगी ब्लड की, किसमें, वेंट्रिकल्स में। तो इसकी ड्यूरेशन होगी ज़ीरो पॉइंट वन सेकेंड, ठीक है। तो देखिए इन पांचों को अगर हम ऐड करेंगे, जो हमने इनको वेंट्रिकल डायस्टोली में जो डिफरेंट phases बताए उनको ऐड करें ड्यूरेशन को, तो इसकी ड्यूरेशन कितनी आई, ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड, जो कि क्या है, देखिए यहाँ पे ये क्या है, zero point five second, that is ventricle diastole, ठीक है। तो ये डिफरेंट सीक्वेंसेस थे जो कि किसमें होते हैं, cardiac cycle में, जो कि इसकी डेफिनेशन भी बोलती है कि डिफरेंट सीक्वेंसेस और इवेंट्स जो कि हार्ट में होते हैं during single heart beat. So ये था आपका detail version of cardiac cycle. Hopefully ये आपको समझ आया होगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने cardiac cycle जो है वो कंप्लीट कर दिया है। If you like my videos और if you find anything informative in these videos, then please like my channel and subscribe.